Hello friends, welcome to study 147। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने Channel study147 में। आज के वीडियो में हम प्रमुख राज्य और उनकी राजधानी को trick की सहायता से कवर करेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का अपना पहला राज्य, जो कि है बिहार राज्य। और बिहार, इसकी राजधानी क्या है? पटना। तो बिहार की राजधानी हो जाएगी पटना। अब इसको याद करने की सिंपल सी trick क्या है कि जब कोई लड़का किसी लड़की को पटाने जाता है तो पटाने के बाद में उसके लिए क्या लेके जाता है? हार। और हार कहाँ पे दिखाई दे रहा है आपको? बिहार के अंदर। यानी लड़की को जब पटाना है तो उसके लिए क्या लेके जाना पड़ेगा? हार। तो यही हमारी trick बन जाएगी कि बिहार की राजधानी क्या हो जाएगी? पटना। नेक्स्ट है सेकंड राज्य तमिलनाडु। और तमिलनाडु की राजधानी क्या है? चेन्नई। अब इसको कैसे याद रखें? अभी हमने कवर किया था कि कोई लड़का किसी लड़की को पटाता है तो इससे हमारी trick क्या बनी थी कि बिहार की राजधानी है पटना। अब लड़का जब मिलने जाता है, तमिलनाडु में क्या दिखाई दे रहा है आपको? मिलना। अब मिलना, तो जब लड़का किसी लड़की से मिलने जाता है तो उसके लिए क्या लेके जाता है? चेन। मिलने जाता है तो क्या लेके जाता है? चेन। तो यही हमारी trick है कि तमिलनाडु यानी मिलने जाता है तो क्या लेके जाता है? चेन। और इसी से हमारी राजधानी बन गई चेन्नई। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं थर्ड नंबर पे पश्चिमी बंगाल। और पश्चिमी बंगाल जिसकी राजधानी क्या है? कोलकाता। अब इसको याद करने की सिंपल से trick है कि जो पश्चिमी बंगाल में आपको क्या दिखाई दे रहा है? बंगाल। बंगाल को हम किससे डिनोट कर सकते हैं? बंगले से। यानी जब हम कोई भी अपना घर बनाते हैं या फिर बंगला बनाते हैं तो उसको नजर से बचाने के लिए उस पर क्या कर देते हैं? काला रंग कर देते हैं। काला रंग क्या? ऊपर काला टायर लगा देते हैं या फिर काला मुखौटा रख सकते हैं। तो काला किससे मिलके बना है? कोल। कोल यानी क्या होता है? काला। तो पश्चिमी बंगाल की राजधानी क्या हो जाएगी? कोलकाता। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं मेघालय राज्य की। मेघालय राज्य जिसकी राजधानी है शिलोंग। अब जब हम मेघ, मेघ के अंदर क्या होता है कि जब भी मेघ आएँगे तो क्या होगा? बारिश आएगी। अब बारिश आएगी तो बारिश के अंदर कोई भी लड़का या लड़की भीग जाती है तो भीग जाने के बाद में उसको क्या लगती है? सर्दी लगती है। भीग जाने के बाद में क्या लगती है? सर्दी लगती है। और सर्दी इसको लोकल लैंग्वेज में क्या लग, बोलते हैं? सी लग गया, यानी सी, सी सर्दी लग गई। तो मेघालय जिसकी राजधानी क्या हो जाएगी? शिलोंग, यानी सी लग गया। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश जिसकी राजधानी हो जाएगी शिमला।
अब इसको याद करने के सिंपल से trick है कि जो हमारा हिमाचल है, हिमाचल इसको हम दो टुकड़ों के अंदर डिवाइड करेंगे, एक तो हिमा और एक चल। यानी हिमा नाम की कोई लड़की है, उसको हमको लेके चलना है। अब लेके चलेंगे तो कहाँ पे लेके चलेंगे उसको? शिमला के अंदर, क्योंकि घुमाने की जगह जो कौन सी है वह कौन सी है? शिमला। तो हिमा नाम की लड़की को लेके चलना है कहाँ पे? शिमला के अंदर। तो हिमाचल, हिमाचल, हिमाचल कहाँ पे चलेगी हिमा? शिमला के अंदर। तो इसकी राजधानी क्या होगी? हिमाचल प्रदेश की राजधानी हो जाएगी अपने पास में शिमला। नेक्स्ट है राजस्थान। राजस्थान राज्य की राजधानी क्या है? जयपुर। और इसको सिंपल सा याद करने की trick है कि राजस्थान में क्या दिखाई दे रहा है आपको? राजा। और राजा की हमेशा क्या होती है? जय जय होती है। राजा की क्या होती है? जय जय। और जय जय से मिलके बन जाएगा क्या? जयपुर। तो राजस्थान राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? जयपुर। नेक्स्ट अपने पास में सिक्किम राज्य। सिक्किम राज्य की राजधानी है गंगटोक। अब इसको भी सिंपल सा याद करने की trick है कि गंगटोक, गंगटोक में आपको क्या दिखाई दे रहा है? गंगा का साउंड। गंगा नदी जो है ना, उसका साउंड दिखाई दे रहा है। और गंगा नदी के अंदर हम क्या डालते हैं? सिक्के डालते हैं। आप सभी को पता है कि गंगा नदी के अंदर क्या डालते हैं अपन? सिक्के डालते हैं। तो गंगटोक किसकी राजधानी है? तो गंगटोक है सिक्किम राज्य की राजधानी। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं नागालैंड राज्य की। नागालैंड जिसकी राजधानी है कोहिमा। अब इसको याद करने की सिंपल सी trick है कि नागालैंड में क्या दिखाई दे रहा है आपको? नाग। और कोई भी लड़का या लड़की जब नाग को देख लेती है तो उसके मन के अंदर क्या होता है? अरे माँ, ओई माँ, ओई माँ, माँ को याद करता है हमेशा। पापा को कोई याद नहीं करते, माँ को याद करते हैं। तो नाग देख लेंगे तो क्या आएगा? माँ, ओई माँ, यानी कोहिमा। तो नागालैंड राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? कोहिमा। लास्ट के अंदर हम इसका वापस से एक बार रिवीजन कर लेंगे, जिसमें आपको ओनली राज्य दिखाई देगा और उसकी राजधानी आपको trick की सहायता से बतानी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं पंजाब राज्य की और हरियाणा राज्य की। पंजाब और हरियाणा इन दोनों की राजधानी क्या है? चंडीगढ़। अब ये तो आप सभी को पता है, वैसे भी बिना trick के भी याद होगा आपको कि पंजाब और हरियाणा यह दो राज्य जिनकी राजधानी है चंडीगढ़। अब इसको सिंपल सा याद करने की trick है कि पंजाब और हरियाणा राज्य के जो व्यक्ति होते हैं ना, वह कैसे रहते हैं? हमेशा देसी तरीके से रहते हैं। कैसे रहते हैं? देसी तरीके से रहते हैं, यानी कोई भी दिखावा नहीं करते, वो हमेशा देसी तरीके से ही रहते हैं। और देसी तरीके से वो क्या पहनते हैं? चड्डी या पजामा, कुछ भी मान लो यार। याद करने के सिंपल सी trick है। तो पंजाब और हरियाणा राज्य के व्यक्ति कैसे रहते हैं? हमेशा देसी ठाट के अंदर रहते हैं और वह चड्डी पहनते हैं। तो पंजाब और हरियाणा की राजधानी क्या हो जाएगी? चंडीगढ़। नेक्स्ट अपने पास में झारखंड राज्य। झारखंड जिसकी राजधानी हो जाएगी रांची।
इसको हम दो trick से याद रख सकते हैं। एक तो आप सभी ने पढ़ा ही होगा कि झांसी की कौन थी? रानी। झांसी की रानी थी ना लक्ष्मीबाई, तो झांसी से मिलके बन जाएगा झारखंड, और रानी, रानी से आपको डिनोट हो रहा है रांची, रानी में साउंड आ रहा है ना रांची का, तो झांसी की रानी यानी झारखंड की राजधानी हो जाएगी अपने पास में रांची। या फिर झारखंड, इसका एक आता था खंड, सांची का श्रीखंड आता था ना, उसी से भी याद रख सकते हैं कि खंड किसकी राजधानी है? रांची की, यानी झारखंड राजधानी है रांची की। जबकि इसकी सिंपल सी trick है, आपको कुछ भी नहीं करना, सिंपल सा याद रखना है कि झांसी की कौन थी? रानी थी। तो झांसी की कौन थी? रानी थी। तो झांसी, इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? रांची। नेक्स्ट हम बात करते हैं मिजोरम राज्य की राजधानी। मिजोरम राज्य जिसकी राजधानी है आइजोल। आइजोल। अब इसको याद करने के सिंपल सी trick है कि मिजोरम में आपको क्या दिखाई दे रहा है? लास्ट के अंदर रम दिखाई दे रहा है। और कोई भी व्यक्ति जब रम पी लेता है, रम पी लेता है तो वो क्या करता है? इधर उधर झोलता है, इधर उधर झोलता है यानी टल्ली हो जाता है, कभी इधर गिरता है कभी उधर गिरता है। तो रम पीने के बाद में क्या हो जाता है? वह झोल हो जाता है, पूरा का पूरा ही झोल हो जाता है। तो मिजोरम राज्य की राजधानी क्या हो गई? आइजोल। तो इसको सिंपल सा याद करने की trick है कि मिजोरम यानी रम पीली, मैंने, मैंने जो है वह रम पीली, तो मैं क्या हो गया? आइजोल हो गया, यानी झोल हो गया। अरे यार इधर से उधर झोलने लग गया। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं आंध्र प्रदेश राज्य की। आंध्र प्रदेश राज्य जिसकी राजधानी है हैदराबाद। अब इसको भी याद करने की सिंपल सी trick है कि आंध्र से मिलके भी क्या बन जाएगा, आपको डिनोट हो रहा है अंधे व्यक्ति, यानी अंधा व्यक्ति जो होता है जो किसी भी गेट को पार करता है तो वह कैसा होता है? डरा डरा, डर डर के पास करता है। तो इसी से मिलके बन जाएगा हैदराबाद, जिसमें आ रहा है ना डरा डरा। तो आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या है? हैदराबाद। ध्यान देना है हैदराबाद जो है यह केवल 10 साल के लिए यानी 2 जून 2024 तक के लिए ही इसकी राजधानी रहेगी। उसके बाद में जो आंध्र प्रदेश है इसकी राजधानी हो जाएगी अमरावती। तो 2024 के अंदर है आंध्र प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगी? अमरावती हो जाएगी, जबकि वर्तमान में है इसकी राजधानी हैदराबाद। नेक्स्ट है तेलंगाना राज्य। तेलंगाना राज्य जो है इसकी राजधानी भी हैदराबाद है। आंध्र प्रदेश से ही अलग होकर तेलंगाना राज्य बना है और यह कब बना था? 2 जून 2014 को। तो तेलंगाना राज्य, इसको याद करने की सिंपल सी trick है कि तेल जो है वह किसको चढ़ाया जाता है? वह चढ़ाया जाता है अपने शनि महाराज को। अब शनि महाराज को तेल किस लिए चढ़ाया जाता है? क्योंकि डर लगा रहता है, शनि महाराज का डर लगा रहता है सभी को, और सेवा के लिए तेल चढ़ाया जाता है, शनि महाराज की सेवा, इसीलिए तेल चढ़ाया जाता है। तो तेलंगाना राज्य, इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? हैदराबाद। हैदराबाद में आपको कैसा दिखाई दे रहा है? डरा का।
तो आई होप आपको आंध्र प्रदेश और तेलंगाना इन दोनों राज्य की राजधानी कवर हो गई होगी। नेक्स्ट हम आगे कवर करते हैं असम राज्य की। तो असम राज्य जिसकी राजधानी क्या है? दिसपुर। अब आप सभी को पता है असम की फेवरेट क्या है? चाय। असम की प्रसिद्ध क्या है? चाय प्रसिद्ध है। और असम की चाय, इसकी खुशबू पता है आपको कहाँ पे मिलती है? दसों दिशाओं के अंदर फैली हुई रहती है। तो असम की चाय की खुशबू दसों दिशाओं के अंदर फैली रहती है। और इसी से हमारी trick क्या बन जाएगी? असम की राजधानी है दिसपुर। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं छत्तीसगढ़ राज्य की। छत्तीसगढ़ राज्य जिसकी राजधानी है रायपुर। अब इसको याद करने के सिंपल से trick है कि जब 36 लोग कहीं पे बैठे रहते हैं तो वे क्या करते हैं, एक दूसरे से राय लेते हैं। तो छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? रायपुर। यानी जो 36 लोग हैं वह एक जगह बैठ के एक दूसरे से राय लेते हैं। तो यही हमारे trick है, छत्तीसगढ़ राज्य की राजधानी है रायपुर। नेक्स्ट है गोवा राज्य। गोवा राज्य की राजधानी है पणजी। अब इसको याद करने के सिंपल से trick है कि गोवा, गोवा में आपको क्या साउंड दिखाई दे रहा है? गांव का। और गांव के अंदर जो व्यक्ति है वह क्या रहते हैं? ज्यादा पढ़े लिखे नहीं रहते हैं। और पढ़े लिखे में क्या साउंड आ रहा है? पढ़ने का, यानी पणजी। साउंड आ रहा है ना, पणजी यानी पढ़नी, पणजी। तो गोवा की राजधानी क्या हो जाएगी? पणजी। नेक्स्ट है गुजरात राज्य। और गुजरात में आप सभी को पता है कि गुजरात कहाँ के थे? गांधी जी कहाँ के थे? गुजरात की तो थे। तो गुजरात की राजधानी क्या हो जाएगी? गांधीनगर। यानी गांधी जी कहाँ के थे? गुजरात राज्य के। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं महाराष्ट्र राज्य की। महाराष्ट्र राज्य जिसकी राजधानी है मुंबई। अब आप सभी को पता है, एक मूवी देखी होगी बचपन के अंदर, गंगूबाई, जो गणेशा टू गणेशा थ्री के अंदर एक लेडीज थी जिसका नाम क्या था? गंगूबाई। और गंगूबाई, बाई, बाई का साउंड क्या कहाँ पे आ रहा है? मुंबई के अंदर। और बाई कहाँ पे पाई जाती है? मुंबई के अंदर, क्योंकि फिल्म सिटी कौन सी है? मुंबई है। और बाई भी यहाँ पे सबसे ज्यादा बाई यहीं पे मिलती है। तो महाराष्ट्र राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? मुंबई। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं त्रिपुरा की। त्रिपुरा जिसकी राजधानी क्या हो जाएगी? अगरतला। अब इसको भी याद रखने की trick क्या है कि अगरतला, अगरतला में क्या दिखाई दे रहा है? अगर तला में क्या हुआ? ताला। अगर घर पे ताला नहीं लगाए, यानी ये अपना घर है और इसके अगर हम ताला नहीं लगाते, अगर ताला नहीं लगाते हैं तो अपना त्रिपुरा यानी कि पूरा का पूरा घर जो है वह क्या हो जाएगा? लुट जाएगा। क्या trick बन गई कि अगर हम ताला नहीं लगाएंगे तो हमारा जो पूरा का पूरा घर है वह क्या हो जाएगा? लुट जाएगा।
नेक्स्ट है अपने पास में केरल राज्य, और केरल राज्य जिसकी राजधानी है तिरुवनंतपुरम। तिरुवनंतपुरम यानी केरल में क्या दिखाई दे रहा है? करेला और केला। केरल से क्या मिल रहा है? करेला और केला। और यह दोनों कोई भी खा लेता है तो उसको क्या होता है? आनंद की प्राप्ति होती है, परम आनंद। जो आपको इसमें दिखाई दे रहा है तिरुवनंतपुरम, अनंतपुरम, यानी आनंद की प्राप्ति होती है पूरे को। नेक्स्ट अपने पास में है मध्य प्रदेश राज्य। मध्य प्रदेश जिसकी राजधानी है भोपाल और उत्तर प्रदेश जिसकी राजधानी है लखनऊ। अब इसको याद करने की सिंपल सी trick है कि जब उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश को याद करने की सिंपल सी trick है कि जब हम उत्तर लिखने जाते हैं तो हम क्या खा के जाते हैं? खाना। और खाने का साउंड कहाँ पे आ रहा है? लखनऊ के अंदर। खाना खा के जाते हैं उत्तर लिखने के लिए। तो उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? लखनऊ हो जाएगी। जबकि जो मध्य प्रदेश है, मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी हो जाएगी भोपाल, यानी मैं पीऊंगा। गोपाल नाम का लड़का था, गोपाल नाम का लड़का था, कौन था? ये गोपाल नाम का लड़का था। वो क्या बोलता है? मैं पीऊंगा। तो मैं पीऊंगा से क्या हो जाएगा? मध्य प्रदेश। नेक्स्ट हम आगे बात करते हैं मणिपुर राज्य की। मणिपुर राज्य जिसकी राजधानी क्या हो जाएगी? इम्फाल। अब इसको सिंपल सा याद करने की trick है कि मणिपुर में क्या दिखाई दे रहा है आपको? मनी, यानी मनी नाम का कोई एक लड़का था। अब वह क्या कर रहा था? स्टडी कर रहा था। और स्टडी कैसे कर रहा था? वह जोर जोर से बोल कर कर रहा था। अब जैसे ही जोर जोर से बोल के कर रहा था तो एक और लड़का था, वो क्या बोलते हैं कि भाई स्टडी थोड़ा मन के अंदर कर ले, यानी जोर जोर से बोल के मत कर यार, स्टडी मन के अंदर कर ले, नहीं तो मैं फेल हो जाऊंगा। और फेल होने से क्या बन जाएगा हमारा? इम्फाल। इम्फाल में किसका साउंड आ रहा है? फेल का। तो सिंपल सी trick है कि मणिपुर यानी मनी नाम का लड़का था, वह एग्जाम के लिए जोर जोर से बोल कर तैयारी कर रहा था। तो वहीं पे एक और लड़का था, वो ऐसे बोला कि भाई मन में पढ़ाई करने, नहीं तो मैं फेल हो जाऊंगा। तो मणिपुर राज्य की राजधानी हो जाएगी इम्फाल। नेक्स्ट अपने पास में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश जिसकी राजधानी क्या है? ईटानगर। तो इसको याद करने की सिंपल सी trick है कि अरुण के घर के अंदर कोई चोर घुस गया खजाना लूटने के लिए, तो अरुण पता है उसको किससे मारेगा? अरुण मारेगा उसको ईंट से। तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या हो जाएगी? ईटानगर। नेक्स्ट अपने पास में कर्नाटक। कर्नाटक जिसकी राजधानी है बंगलुरु। अब इसको सिंपल सा याद करने की trick है कि कर्नाटक में आपको किसका साउंड आ रहा है? नाटक का। और नाटक पता है आपको कौन करता है? बंदर करता है। और इस बंदर को क्या बोलते हैं? लंगूर भी तो बोलते हैं ना।
और लंगूर का साउंड किसके अंदर आ रहा है? बंगलूर के अंदर। तो कर्नाटक राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? बंगलूर। यानी नाटक करता है कौन? बंदर। बंदर को लंगूर भी बोलते हैं। तो नाटक कौन करता है? लंगूर करता है। और लंगूर से मिल जाएगा अपने बंगलूर। नेक्स्ट अपने पास में ओडिशा। ओडिशा जिसकी राजधानी है भुवनेश्वर। अब भुवनेश्वर, भुवनेश्वर में किसका साउंड आ रहा है? ईश्वर का साउंड आ रहा है। और ईश्वर का साउंड किसमें आ रहा है? भुवनेश्वर। अब इसको याद करने की सिंपल सी trick है कि ओडिशा के अंदर कौन सा मंदिर है यह तो आप सभी को पता होगा। अगर आप कंपटीशन की तैयारी कर रहे हो तो आपको यह तो जरूर पता होगा कि ओडिशा के अंदर स्थित है कोणार्क सूर्य मंदिर। और कोणार्क सूर्य मंदिर यह किसको भगवान सूर्य को समर्पित है। तो कोणार्क सूर्य मंदिर जो है यह भगवान शिव को समर्पित है। तो भगवान शिव को समर्पित है और इसी से मिलके बन जाएगा अपना भुवनेश्वर। भुवनेश्वर, नेश्वर यानी ईश्वर। तो ओडिशा के अंदर क्या है? कोणार्क सूर्य मंदिर, और ये ईश्वर को समर्पित है यानी भुवनेश्वर। और आज का अपना लास्ट राज्य कौन सा हो जाएगा? उत्तराखंड। उत्तराखंड की राजधानी क्या है? देहरादून। तो देहरादून राज्य की देहरादून ये किसकी राजधानी है? उत्तराखंड की। अब हम जब एग्जाम देते हैं और हमको जब उत्तर नहीं आता है, उत्तर नहीं आता तो यहाँ पे खड़ा ये टीचर जो है ये हमारी क्या कर देता है पता है ना? धुनाई कर देता है, धुनाई। तो जब उत्तर नहीं आता तो धुनाई देता है, यानी देहरादून, धुन धुन धुन, यानी धुनाई कर देता है। तो उत्तराखंड राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी? देहरादून। तो I hope आपको जितनी भी ये trick कवर की थी वो सभी trick कवर हो गई होगी। चलिए बिना किसी देरी के एक बार जितनी भी trick कवर की थी उन ट्रिकों को कवर कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम कवर करते हैं बिहार राज्य की। बिहार राज्य जिसकी राजधानी क्या थी? पटना, यानी लड़की को पटाएँगे तो उसके लिए हार लेके जाएँगे। नेक्स्ट था अपने पास में तमिलनाडु। अब तमिलनाडु में किसका साउंड आ रहा है? मिलना। और मिलेंगे तो क्या लेके जाएँगे? चेन्नई, यानी लड़की को मिलेंगे तो चेन्नई, चेन्नई लेके जाएँगे। नेक्स्ट क्या था? पश्चिमी बंगाल। और पश्चिमी बंगाल जिसकी राजधानी क्या थी अपने पास में, यानी बंगले की क्या रखा थे? काला मुखौटा, यानी कोल। और कोल से मिलके क्या बनेगा? कोलकाता। नेक्स्ट अपने पास में मेघालय राज्य। मेघालय राज्य यानी कि जब मेघ बारिश के अंदर कोई भीग जाता है तो सर्दी लगती है, सर्दी से क्या मिलेगा? सी लग गया, तो शिलोंग राजधानी हो गई। नेक्स्ट अपने पास में कौन सा हो जाएगा? हिमाचल प्रदेश। अब हिमाचल प्रदेश को कैसे याद किया था कि हिमाचल, और हिमा को कहाँ लेके चल रहे थे हम, याद है कहाँ पे लेके चल रहे थे? शिमला के अंदर।
तो घुमाने के लिए कहाँ लेके जा रहे थे? शिमला के अंदर लेके जा रहे थे। नेक्स्ट हमने कवर किया था किसको? राजस्थान राज्य को। राजस्थान राज्य जिसकी राजधानी क्या थी? जयपुर। और इसको कैसे कवर किया था? कि राजा की जय हो। तो राजा की जय हो, यह था हमारा राजस्थान। नेक्स्ट अपने पास में कौन सा राज्य कवर किया था? सिक्किम। और सिक्किम यानी सिक्के कहाँ पे डालते? गंगा नदी के अंदर। और इसी से हमारी राजधानी क्या बनी थी? गंगटोक। नेक्स्ट है नागालैंड। और नागालैंड यानी नाग दिख जाता तो क्या बोलते थे? हिमा, कोहिमा, ओ माँ, यानी कोहिमा। तो नागालैंड राज्य की राजधानी क्या हो जाएगी अपने पास में? कोहिमा हो जाएगी। नेक्स्ट हमने कवर किया था पंजाब और हरियाणा को। पंजाब और हरियाणा को कैसे कवर किया था कि पंजाब और हरियाणा के लोग कैसे रहते हैं? देसी तरीके से। और ये क्या पहनते हैं? चड्डी, यानी चंडीगढ़ इसकी राजधानी हो जाएगी किसकी? पंजाब और हरियाणा की राजधानी क्या हो जाएगी? चंडीगढ़ हो जाएगी। नेक्स्ट हमने किसको कवर किया था? झारखंड को। और झारखंड को कैसे याद रखा था कि झांसी की रानी, रानी से क्या बना अपने पास में? रांची। नेक्स्ट हमने कवर किया था मिजोरम। और मिजोरम को कैसे कवर किया था कि अगर मैं रम पीता हूं तो मैं क्या करूंगा? आइजोल, यानी मैं झोल हो जाऊंगा। तो आइजोल किसकी राजधानी है? मिजोरम की। नेक्स्ट है आंध्र प्रदेश, यानी आंध्र प्रदेश यानी अंधे व्यक्ति जब दरवाजे को प्यार करते हैं तो दरवाजे को पार करते हैं तो उनको डर लगा रहता है, यानी हैदराबाद। तो हैदराबाद तो राजधानी कब तक की थी? 2024 तक। उसके बाद में राजधानी क्या हो जाएगी? अमरावती। नेक्स्ट था तेलंगाना। अब तेल किसको चढ़ाया जाता था? शनि महाराज को। तो वो डर लगा रहता था शनि महाराज का। तो इसकी भी राजधानी क्या हो जाएगी? हैदराबाद। नेक्स्ट कवर किया था असम राज्य को। और असम की चाय सभी दिशाओं के अंदर यानी दसों दिशाओं के अंदर फेमस है, तो ये हो जाएगा दिसपुर। नेक्स्ट कवर किया छत्तीसगढ़, यानी छत्तीस लोग क्या करते हैं? एक दूसरे को राय देते हैं, तो ये हो जाएगा रायपुर। नेक्स्ट है गोवा। गोवा को कैसे डिनोट किया था कि गोवा जो है, गोवा यानी गांव, और गांव के अंदर लोग क्या होते हैं? पढ़े लिखे हुए नहीं रहते हैं, तो इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? पणजी। नेक्स्ट अपने पास में कौन सा राज्य हो जाएगा? गुजरात राज्य। और गुजरात में कौन से थे? गांधी जी। तो इसकी राजधानी क्या हो जाएगी? गांधीनगर। नेक्स्ट है महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र में कौन रहता है? बाई, यानी गंगूबाई। और बाई से क्या मिलेगा? मुंबई। नेक्स्ट अपने पास में कवर किया था त्रिपुरा राज्य को। और त्रिपुरा राज्य जिसकी राजधानी क्या हो जाएगी? देखे तो बताओ क्या trick लग जाएगी थी? पूरा, यानी कि पूरा पूरा का पूरा लूट लूट ले जाएगा अगर हम ताला नहीं लगाएंगे, तो अगरतला हो जाएगी त्रिपुरा राज्य की राजधानी। नेक्स्ट हमने कवर किया था केरल। और केरल को कैसे कवर किया था कि केरल और केला इन दोनों को खाते हैं तो क्या होता है? आनंद की प्राप्ति, पूरे के पूरे आनंद।
तो ये हो जाएगा तिरुवनंतपुरम। लास्ट हमने किसको कवर किया था? आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश राज्य को। आंध्र प्रदेश नहीं, मध्य प्रदेश को। एक तो मध्य प्रदेश को कवर किया था, एक कवर किया था उत्तर प्रदेश को। तो मध्य प्रदेश की राजधानी तो क्या थी? भोपाल। और उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी क्या थी? लखनऊ। यानी हम खाना खाते, खाना खा के जाते हैं ना उत्तर लिखने के लिए, तो लखनऊ हो जाएगी उत्तर प्रदेश राज्य की राजधानी। नेक्स्ट है मणिपुर। और मणिपुर, मणिपुर राज्य की राजधानी क्या थी? कि मनी नाम का कोई लड़का था, वो जोर जोर से पढ़ता था, तो दूसरा लड़का क्या बोलता है, धीरे धीरे बोल नहीं तो मैं फेल हो जाऊंगा। तो इम्फाल हो जाएगी मणिपुर राज्य की राजधानी। नेक्स्ट आगे हमने किसको कवर किया था? आगे हमने कवर किया था अरुणाचल प्रदेश को। और अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या थी? कि अरुण नाम का लड़का जो है वह किससे मारता था चोर को? ईंट से। तो ईटानगर हो जाएगी अरुणाचल प्रदेश की राजधानी। नेक्स्ट था अपने पास में कर्नाटक। और नाटक कौन करता है? लंगूर। और इससे मिलके बन जाएगा हमारा बेंगलुरु। और नेक्स्ट है ओडिशा। ओडिशा के अंदर क्या था? कोणार्क सूर्य मंदिर, जो किसको समर्पित है? भगवान को, यानी ईश्वर को। और इससे हमारी राजधानी बन जाएगी भुवनेश्वर। भुवनेश्वर में आ रहा है ना ईश्वर। और लास्ट लास्ट में हमने कवर किया था उत्तराखंड, यानी जब हम उत्तर नहीं लिखते तो टीचर क्या है, वह धुन देता है, यानी देहरादून। तो ये कवर हो जाएगी हमारी टोटल 28 राज्य और इनकी राजधानी। तो अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे Channel study147 इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट स्टडी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। और वीडियो की जो PDF फाइल है वह मिलेगी आपको study147 Telegram group पे।